दोस्तों JKSSB एस्पिरेंट्स के हवाले से आज की इस वीडियो में हम दो बड़े अपडेट लेके आए हैं। तो वो सारे अपडेट्स के डिस्कशन आज की इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं। तो ये वीडियो आप सबके लिए बहुत बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है। इसलिए आप इस वीडियो को जो है वो एंड तक देखिए। और वीडियो में अपना डिस्कशन आगे बढ़ाने से पहले मैं चाहूँगा कि अगर आप इस यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे सभी सोशल मीडियाज़ का लिंक्स मिल जाएंगे। आप मुझे सोशल मीडिया पे जाके फॉलो करें और मेरे टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन करना ना भूलें, क्योंकि टेलीग्राम चैनल पे सारी पीडीएफ्स वगैरह अपडेट्स जो भी होता है वो सारा आपके साथ शेयर होता है। इसलिए आप इस टेलीग्राम चैनल को भी ज़रूर ज्वाइन करें, ठीक है। तो टेलीग्राम चैनल के साथ यहाँ पे सीधा चलते हैं, हम अपने डिस्कशन को लेके बात करते हैं। देखिए दोस्तों, परसों मैंने एक पीडीएफ आपके साथ शेयर किया था। यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये है डिटेल उन सभी पोस्टों की। खैर इसके बारे में हम बाद में बात करते हैं, लेकिन पहले जो इम्पोर्टेंट मुद्दा है उसके बारे उसको थोड़ा एड्रेस करने की ज़रूरत है। आप में से बहुत सारे ऐसे एस्पिरेंट्स हैं, बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो JKssb को अब कहीं ना कहीं साइडलाइन करने की बात कर रहे हैं, जो अब कहीं ना कहीं मतलब पढ़ाई को ही साइडलाइन कर रहे हैं और पढ़ाई को ही छोड़ रहे हैं। तो आ, आ, मतलब वो अब वो उनका कोई वो फर्दर वो पढ़ाई का वो नहीं रहा है अब। तो वो ये कहते हैं कि भाई अब हम फ़िलहाल पढ़ाई को ही साइडलाइन कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन ये आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए आपको बता दूं कि तीन दिन पहले हमारे honourable lieutenant governor Shri Manoj Sinha sir ने एक बयान में कहा है कि भाई हम पाँच अप्रैल तक वेट करेंगे, फिफ्थ ऑफ अप्रैल तक वेट करेंगे। हम देखेंगे अगर कोई गवर्नमेंट की तरफ से मतलब हमें क्या डायरेक्शंस कोर्ट की तरफ से मिलेंगी, कोर्ट क्या डायरेक्शन हमें देगा, कोर्ट क्या डायरेक्ट करेगा हमें, कोर्ट क्या गाइडेंस हमें देगा, उसी हिसाब से जो है वो हम अपनी कार्रवाई करेंगे। और हम इस बात का आश्वासन देते हैं आपको कि जो हमने रिक्रूटमेंट अभी तक करी या जो हमने एग्ज़ाम्स अभी तक करे JKP SI और जे JKSSB JE civil, तो उन सभी एग्ज़ाम में कोई भी इरेगुलरिटी नहीं है, ठीक है। उनमें कोई भी इरेगुलरिटी नहीं है, ये हम आपको दावे से कहते हैं। लेकिन स्टिल मनोज सिन्हा सर ने कहा कि स्टिल हम ये देखेंगे कि हमें कोर्ट की तरफ से क्या डायरेक्शंस मिलती हैं, हम उसी तरह से काम करेंगे। बाकी जो आपका एग्ज़ाम है वो एग्ज़ाम आपके तब तक नहीं होंगे जब तक आपका कोर्ट का डिसीजन ना आए। अब कोर्ट का डिसीजन तो भाई ज़रूरी नहीं है कि पाँच अप्रैल को ही आए। मैं उम्मीद करूँगा इंशाल्लाह कि पाँच अप्रैल को ही हमारा कोर्ट का डिसीजन आ जाए और एस्पिरेंट्स को भी अब मतलब पता चल जाए और एटलीस्ट एस्पिरेंट थोड़ा सा दोबारा से वो सीरियस हो जाएं। तो मेरी तो यही रहेगी कि भाई पाँच अप्रैल को ही सीधा डिसीजन आना चाहिए, आगे आगे वो लंबा ये नहीं खींचना चाहिए या नेक्स्ट हियरिंग फ़लाँ डेट को, नेक्स्ट हियरिंग फ़लाँ डेट को, नेक्स्ट हियरिंग फ़लाँ डेट को, वो सब नहीं होना चाहिए। तो मेरी यही रिक्वेस्ट रहेगी कि भाई अब जो है वो आ, मतलब पाँच तारीख को ही इसका डिसीजन इन शॉर्ट आना चाहिए, बस बात ख़त्म। बाकी आ, इसके अलावा मैंने आ, आपको बता दूं कि मान लीजिए पाँच तारीख को आपका डिसीजन आ जाता है तो उसके बाद आपके एग्ज़ाम्स भी प्रॉपर हो जाएंगे, आपका कैलेंडर भी इशू हो जाएगा और नई पोस्टें कुछ JKssb को रेफ़र होनी थी वो भी रेफ़र हो जाएंगी। अब पोस्टों की डिटेल में आपको आपको दिखा देता हूँ। पहले ये लेटर है, मैंने आपको दिखा था, ये टॉप प्रायोरिटी यहाँ पे लिखा हुआ है, टॉप प्रायोरिटी वाला लेटर है। यहाँ पे जीएडी ने यहाँ पे दिखाया है कि हम इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, इतनी पोस्ट अवेलेबल हमारे पास हैं, ठीक है। ऑल एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरीज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं। आ, अच्छा, जो डिपार्टमेंट से जीएडी को मिली है वैकेंसीज़, मतलब रिसीव हुई हैं वैकेंसीज़, वो आप यहाँ पे देख सकते हैं कितनी वैकेंसीज़ उनको मिली हैं। देखिए यहाँ पे है gazetted, non gazetted, class four, gazetted, non gazetted total. ये हैं unreferred vacancies, post fit for referral, ठीक है, post fit for referral, unreferred 169, post fit for 169। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं एग्रीकल्चर फूड प्रोडक्शन में ये इतनी अवेलेबल हैं और यही हैं फिट हैं उसके लिए रेफरल के लिए। इसी तरह से सात सौ छियासी पोस्टें हैं एनिमल शीप हस्बेंड्री में, आ, मतलब जो जो रेफ़र हुई ही नहीं है तो हाँ, और उसके अलावा मतलब ये ये भी जो है वो रेफरल के लिए अवेलेबल हैं। तो ठीक इसी तरह से अगर हम देखें कल्चरल में पचास पचास अवेलेबल हैं तो तीस फिट है रेफरल के लिए। वहीं पे अगर मैं बात करूं फूड सिविल तो इसमें सात सौ छब्बीस वो है तो रेफरल के लिए कोई भी ज़ीरो है। Reorganisation of the department is in process, तो क्योंकि रीऑर्गेनाइजेशन डिपार्टमेंट की प्रोसेस में है इसलिए अभी जो है वो रेफरल इनका कोई भी नहीं है। उसके बाद फॉरेस्ट फॉरेस्ट इकोलॉजी है तो इसमें साढ़े आठ सौ पोस्टें अवेलेबल हैं इनके पास, सतारह गजेटेड पोस्टें हैं, सात सौ चौरंजा नॉन गजेटेड पोस्टें हैं, फिफ्टी एट बाकी आ, मतलब पोस्टें हैं क्लास फोर्थ वगैरह मल्टीटास्किंग। तो टू सिक्सटी एट पोस्टें इन्होंने यहाँ पे फाइनल कर दी हैं उसके लिए रेफरल के लिए। फ्लोरिकल्चर है उसमें तीन सौ इक्कीस पोस्टें हैं, लेकिन उनमें one fifty R R नाज नोटिफाइड फॉर the post. उसके बाद फाइनेंस में नौ सौ सात पोस्टें अवेलेबल हैं, लेकिन उनमें से दो सौ छियानवे ही जो है वो फिट हैं रेफरल के लिए। जीएडी में जीएडी में वन सेवेंटी फोर तो one seventy four. Health and medical education department में तीस सौ तिहत्तर पोस्टें अवेलेबल हैं फिट फॉर रेफरल।
उसके बाद हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट में भाई पाँच सौ छियासी पोस्टें अवेलेबल हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं, और पाँच सौ छियासी पोस्टें ही यहाँ पे जो है वो फिट हैं रेफरल के लिए। एक चीज़ आपको बता दूं, हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट में 525 पोस्टें जो है वो अभी गेस्टेड पोस्टें हैं और 10 पोस्टें ऐसी नॉन गेस्टेड हैं और इक्यावन पोस्टें ऐसी हैं जो क्लास फोर्थ या मल्टीटास्किंग पोस्टें हैं। उसके बाद होम डिपार्टमेंट में दोस्तों पंद्रह पोस्टें पंद्रह पोस्टें जो है वो गेस्टेड हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं, और छः हज़ार एक सौ अठवंजा पोस्टें जो है वो क्या हैं यहाँ पे देख सकते हैं अवेलेबल हैं। अब इसमें मुझे लगता है ये जो छः हज़ार एक सौ अठवंजा है तो छः हज़ार एक सौ अठवंजा में मुझे लग रहा है कुछ पोस्टें जो है वो सब इंस्पेक्टर की भी हैं इसमें, और शायद मे बी अब इस चीज़ का मैं श्योर नहीं हूँ, बट शायद मुझे लगता है कि होम डिपार्टमेंट में पुलिस की भी कुछ वैकेंसीज इनमें कांस्टेबल की हैं इनके पास, ठीक है। अब हॉर्टिकल्चर की कितनी हैं वो भी जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन सौ तिरवंजा, तीन सौ तिरवंजा। Decision with regard to recruitment of constable through SSB is under consideration. अच्छा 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 हाँ, ये तो मैंने सही कहा आपको कि ये जो छः हज़ार एक सौ अठवंजा पोस्टें हैं इनमें कुछ पोस्टें पुलिस कांस्टेबल के लिए हैं और उसका डिसीजन जो है वो दिया जा रहा है पोस्ट मतलब उसका एग्ज़ाम कंडक्ट करने के लिए JKSSB को जो है वो इसका मतलब इसकी बात चल रही है। अभी उसका करेक्ट डिसीजन जो है वो इसका डिसीजन अभी पेंडिंग है, वो डिसीजन अभी नहीं आया है। वहीं पे बाकी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट ज़ीरो है, इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट ज़ीरो है। उसके अलावा दोस्तों मतलब जो रेफरल के लिए हैं, रेवेन्यू डिपार्टमेंट में 225 पोस्टें नॉन गेस्टेड हैं, तो ये तो भाई मुझे लगता है मे बी शायद नायब तहसीलदार की पोस्टें हों। दो सौ पच्चीस पोस्टें अवेलेबल हैं इनके पास टोटल, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं आपकी आरडीडी। आरडीडी में 126 नॉन गेस्टेड हैं, तो भाई 67 मल्टीटास्किंग क्लास फोर्थ है, एक सौ तिरानवे टोटल पोस्टें हैं रेफरल के लिए। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट में दोस्तों छिहत्तर पोस्टें गेस्टेड हैं, 20 पोस्टें नॉन गेस्टेड, टोटल 120 जो है वो अवेलेबल है। सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट में 128, ट्रांसपोर्ट में 45, ट्राइबल अफेयर टूरिज्म डिपार्टमेंट में 27, यूथ सर्विसेज एंड स्पोर्ट में 635 तो अवेलेबल हैं, लेकिन चार जो है वो पोस्टें फिट फॉर रेफरल हैं टोटल। तो 500 पोस्ट post frozen for R E case तो and on account of non finalization of R Rs. तो भाई ये कुछ इनका इशू है। तो फाइनली अगर हम देखें तो चौदह हज़ार दो सौ चौदह हज़ार छः सौ चौबीस पोस्टें ऐसी हैं जो JKssb को रेफ़र कर दी गई हैं। और इनका जिक्र भी परसों मनोज सिन्हा सर ने कहा था कि साढ़े चौदह हज़ार पोस्टें अभी हमारे पास अवेलेबल हैं अवेलेबल हैं रेफरल के लिए आ, मतलब वैकेंट हैं। तो भाई अब आपको अपना जो है वो हाँ कमर कसने की ज़रूरत है क्योंकि ये पोस्टें बहुत जल्द एडवर्टाइज़ करी जाएंगी JKssb के द्वारा। जैसे ही JKssb को गाइडलाइन मिल जाती है honourable high court of Jammu and Kashmir की तरफ से, तो JKssb अपना काम करेगी। तो ये आज का वीडियो फ़िलहाल यहीं तक जो है वो आ, रखते हैं। बाकी डिटेल के लिए आप नई वीडियो का इंतज़ार करें। मिलेंगे आपसे नई वीडियो में बहुत जल्द। खुदा हाफिज़।